इस्ट्रोबेरी भी कितनी अच्छी फ्रूट है ना तो चलिए आज हम इसी का बनाएंगे मिल्क शेक और इतना बहतरीन टेस्ट कि आप भी मजे लेके खाएंगे चलिए तो आज हम बनाएंगे मिल्क शेक बनाना बहुत ही आसान है इसमें बहुत कम चीजे लग रही है और आप तो पता है कि यह मौसम में स्ट्रोबेरी अराम से मिल जाती है तो इसे ले लीजे और मैने जैसे बनाना है वैसे आप इसको ट्राय करें और अच्छा लगे तो फ्लीज स्ट्रोबेरी तो यहां पर मैं दो डिब्बे ले रही हूं इस तरह से रेडी डिब्बू में मिल जाते हैं तो पहले इसके यहां पर हम अलग कर देंगे इसके पत्ते जो की ज़रूत नहीं है और इस तरह से सब को साफ करके रख लेंगे इसके बाद हम इसको पूरी सब को सफाई होने के बाद पानी में डाल देंगे ताके इसके सारी गंदगी जो भी होगी वह निकल जाएगी अच्छे से एक-एक पीच को पकड़के धोना है ताके इसमें हर एक में कोई भी चीज लगी हो तो वह निकल जाए क्यूंकि नजाने कब से यह पैकिंग होके आई है और वैसे तो यह अच्छा कड़क कड़क है ताजे ताजे लग रहे हैं लेकिन सफाई ज़रूरी है तो यह सबी साफ हो गए तो चलिए मिक्सी में इसे डालके पीस लेती हूं मैं मिक्सी में हम इसे दूद के साथ पीसेंगे तो दूद तो यह डालना हैं लेकिन शक्कर नहीं डालेंगे क्यूंकि हम व्यक्रिम डालें जिसके अंदर अल्डली video शक्कर मिक्स है तो यहां शक्कर तो यह देखिए हमारा कितना अच्छा सा बेस देडी हो गए है हमारे देखिए पिस गया है सबच्छे से तो इसके अंदर हम डाल रहे हैं कि सबजा भीगावा है इतना हमने सब्र hemen दिया विख लखा दिया है कि असम tradis में मिला देते हैं कर ता ब paddle के और इसको वह घ्लास में डालेंगे इससे पहले महीं यहां पे थोड़ा सा रूफ जा रे रही है तो अप्सक्ट क्या करूंगे इसतरह से थोड़ा सा सब तरफ गिरा दूंगे थुना थोड़ा ग्लास में तो आप देखिए यह हमारा रेडियो गया और यह इस तरह से बेस रेडिया है तो इस ग्लास में दालना शुट करते हैं तो इसमें मीठा अपने आप है क्योंकि हमारा जो वीप क्रीम है उसमें शुगर मिक्स था तो यह हमारा रेडिया है अब ही हम उपर से डालेंगे थोड़ी सी क्रीम और इसी के उपर रख देंगे यह कटे में पूस्ट तो यह हमारा रेडिया हो गया और यह देखिए इस तरह से हम लगाएंगे इसको प्रेंटस देखिए आपको हमारी रेसीपी जरूर कमेंट कर्के पताइए और यह देखे कितना कुपसरत और बहुत ही बहुत ही पाइड़ मन और बहुत ही टेस्टी बनाए है मारा यह मिल्क शयक अच्छा लगा तो प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को लाइक दीज और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ अब तक के लिए बाबाई टेक केर अल्ला हफिस